हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से AVVS क्लासेस में, NCERT SOLUTION SERIES में। आज का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे NCERT का क्लास 11th chapter 1। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, बैच स्टार्ट हो चुके हैं, एनरोल कर लीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सारे लेक्चर आपको कहाँ मिलेंगे फिजिक्स chemistry के करंटली अभी यूट्यूब चैनल पे आपको मिलेंगे AVVS क्लासेस में। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है हमारे पास, सवाल क्या है। सवाल ये कहता है कि कैलकुलेट करना है मॉलिक्यूलर मास। किसका मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करना है आपको? एक तो H2O यानी वाटर का, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड का और तीसरा आपको मीथेन का यानी CH4 का। तो आइए देखते हैं किस तरीके से इनका मॉलिक्यूलर मास हम कैलकुलेट करेंगे। पहला सवाल जो है उसको, पहला मॉलिक्यूल जो है उसको लिखते हैं H2O। तो इस H2O molecule में आपको पता है कि जो नंबर ऑफ एटम यानी जो एटम इसमें कंबाइन हो रहे हैं वो कितने हैं और कौन-कौन से हैं। तो एटम जो कंबाइन हो रहे हैं वो तो दो तो हाइड्रोजन कंबाइन हो रहे हैं जी, दो हाइड्रोजन हो गए प्लस एक ऑक्सीजन कंबाइन हो रहा है। और हाइड्रोजन का एटॉमिक मास हमें पता है वो कितना होता है, 1 होता है। ऑक्सीजन का कितना होता है, 16 होता है। ऐड कर देंगे तो आपका आ जाएगा 18। अब सवाल ये है कि ये 18 तो आ गया मेरे भाई, इसकी यूनिट क्या लिखोगे? यूनिट का बहुत महत्व है, ध्यान रखना। यहाँ पे आपसे मॉलिक्यूलर मास पूछा हुआ है तो मॉलिक्यूलर मास की यूनिट यहाँ पे क्या लिखेंगे, यू लिखेंगे, यानी यूनिफाइड मास लिखेंगे, यू। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, यूनिफाइड मास हो जाएगी। क्लियर है? आइए दूसरा हमारा जो सवाल है, दूसरा वो है आपका कार्बन डाइऑक्साइड CO2। इस कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में अगर हम बात करें कि भाई इसका किस तरीके से निकालोगे, तो आप ये देखें कि इसमें कौन-कौन से एटम आपके कंबाइन हो रहे हैं। तो एटम आपके कौन-कौन से कंबाइन हो रहे हैं, एक कार्बन कंबाइन हो रहा है और दो ऑक्सीजन कंबाइन हो रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, कार्बन और दो ऑक्सीजन के एटॉमिक मास को ऐड करेंगे। कार्बन प्लस दो ऑक्सीजन है हमारे पास, तो इस तरीके से क्या करिए, कार्बन का 12 होता है, ऑक्सीजन का आपका कितना हो जाएगा 16, और इसको अगर ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 44 यू, यानी जो आंसर आ जाएगा वो हमारा क्या आ जाएगा 44 यू आंसर आ जाएगा, 44 यूनिफाइड मास। क्लियर है, यहाँ तक दिखाई दे रहा है आपको सबको? ठीक है। तीसरा जो हमारा है मॉलिक्यूल वो कौन सा है, तीसरा है मीथेन CH4। आपको सबको नाम भी पता होने चाहिए इन मॉलिक्यूल के। तो तीसरा हमारा जो मॉलिक्यूल है वो है आपका methane, third one is methane CH4। कौन कौन से एटम कंबाइन हो रहे हैं, कार्बन और 4 हाइड्रोजन। तो कार्बन का कितना होता है 12 और हाइड्रोजन का कितना हो जाएगा 1, फोर इंटू वन, solve करेंगे तो ये आ जाएगा 16 यू. तो हमारा इसका आंसर क्या हो जाएगा, 16 यू हो जाएगा। I hope this question is clear to you. उम्मीद है ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए।